आपका स्वागता दोस्तों आप लोगों ने हमारे चैनल के ऊपर सिंपल एनरजी के सिंपल वन स्कूटर और ओला स्वाड प्रो के कम्प्लीट डीटेल्स अल्री देख लिए होंगे नहीं देखा है तो आपको लिंक्स मिल जाएकर डिस्क्रिप्शन एरिया में और आज के वीडियो में हम लोग कपेर करेंगे औल दीस 3 स्कूटर इंटर्म्स आप स्पेसिकेशिकेशन क्योंकि गारी तो अभ स्पीड जो कुछ भी आप जानना चाहते हो इन टर्म्स आफ विक कंपारिशन ताकि क्लारिटी हो जाए कि भाई कौंसी गाड़ी मेरे बेस्ट रहेगी बर देन दोस्तों स्टेट्यून डोंट प्रीबुक दवेहिकल्स बिकॉस आने वाले कुछ दिनों के देर मैं आपके स तो सिंपल वन के अंदर सबसे ज्यादा बैटरी कैपाश्टी मिलती है वैल येस ताट इस फैक और 4.8 किलोवाट अवर की बैटरी प्रॉमिस की जारी कमनी तरफ से वहीं पर ओला के अंदर एस वां के अंदर आपको मिलती है 2.98 किलोवाट अवर और S1 प्रो के अंदर आप पर आएगी एस होंगे उसके बाद ही आपको इसे बुक करनी है अब अगर बात करते हैं रेंज की जो है IDC कंडिशन और इंद्राइब कंडिशन तो वहां पर सिंपल एनर्जी की जो वन है उसकी रेंज है 236 किलोमेटर अगर क्लोज तो वेहिकल्स विच अर रनिंग उन पे चार्जिंग की तो यहां पर चार्जिंग ताइम अगर बात करते हैं तो सिंपल एनर्जी वन की बैटरी को लगता है 2 hours 45 minutes for a fixed battery from 0 to 80% और वहीं पर 75 minutes for the portable battery अब थोड़ा सा और कंफूजन है जब तक company हमें जवाब नहीं देते हैं हमारे पास बहीं क्लारिफिकेशन नहीं की fix battery का concept कैसे काम करता है potable battery कैसे काम करती है but then this is what they have promised वहीं पर Ola की तरफ से S1 की जो बैटरी है that's around 4 hours 48 minutes for 0 to 100% और S1 Pro की बैटरी को लगते हैं साड़े 6 गंटे complete charge होने के लिए अब अब अगर बात करते हैं charging time outside मतला आप घर में नहीं हो on the drive हो और अपको लगते है कि भाई minute का time charging करने में which means almost 45 km range in 18 minutes in terms of the comparison वहीं पर Ola की तरफ से S1 का लगता है 75 km in 18 minutes, S1 Pro को 75 km in 18 minutes, हालांकि अब डिपेंड करता है दोनों companies ने प्रमिस तो बहुत सारे charging sessions की है all over the country, let's see in reality कहां पर आपके घर के पास कितने charging sessions available है because that's what is more important instead of just the number जहां पर companies claim करती है 1000 service stations or charging stations but in reality आपके घर के पचास किलमेटर रगोई charging station नहीं है then this makes no sense अब चलिये बात करें performance की और सबसे ज्यादा इंपॉर्टन होता है गारी के इंदर top speed और यहां पर Simple Energy 1 की top speed है 105 km per hour which is pretty good Ola की S1 का top speed है 90 km per hour but then S1 Pro offers you 115 km per hour now that's super crazy and which is kind of the fastest or one of the fastest which we have seen in the Indian scooter options अब चलिये बात करते हैं इन ड्राइविंग तॉप स्पीड की यहां पर आपको अलग ड्राइविंग मोड्स मेलते हैं जिससे आपको better efficiency भी मिलती है और top speed भी अचीव कर सकते हो Simple Energy 1 के अदर आपको चार मोड्स मिलते हैं Eco Mode, Ride Mode, Dash Mode और Sonic Mode Ola S1 के अदर आपको दो ही मोड्स मिलते हैं Normal and Sports वहीं पर S1 Pro के अदर आपको एक्स्ट्रा मोड्स मिलता है जो है Hyper Mode जिसके अदर आप 115 किलो मेटर की top speed भी अचीव कर सकते हो अब अब अगर हम बात करते हैं Motor Power की तो Simple Energy 1 की मोटर है 4.5 किलोवाट की Nominal 75 Watt की Peak और वहीं पर अगर हम बात करते हैं Ola S1 की तो that's 5.5 किलोवाट at nominal and 8.5 किलोवाट at peak S1 Pro के अदर आपको Same 5.5 किलोवाट की nominal and 8.5 किलोवाट की peak motor power मिल जाती है अब अगर हम बात ही कर रहे हैं performance की तो It really matters how fast your vehicle picks up और यहां पर 0 to 40 km per hour की speed जाने के लिए Simple Energy 1 को लगता है Just 2.95 seconds Which is actually the fastest in all these three options उसके बाद है Ola S1 at 3.6 seconds And S1 Pro at almost close as Simple Energy 1 at 3 seconds अब अगर हम बात करते हैं 0 to 60 km per hour तो Simple Energy की कोई details नहीं है लेकिन Ola S1 takes 7 seconds वहीं पर S1 Pro does take just 5 seconds Which means it's actually a pro vehicle अब अगर हम बात करते हैं क्रूस कंट्रोल की तो Simple Energy की तरस से क्रूस कंट्रोल का उप्शन नहीं मिलता है वहीं पर Ola ने S1 के अंदर भी क्रूस कंट्रोल नहीं दिया लेकिन Pro Variant के लिए specifically यहां पर पर क्रूस कंट्रोल का उप्शन दे दिया है Ola S1 के अंदर नहीं मिलता है लेकिन Pro के अंदर आपको मिल जायता तो काफी चीजे हैं जो S1 के अंदर नहीं अविलेबल लेकिन आप में से काफी लोग इंटे Ola S1 के लिए because of the price point but then you also need to make note of all these factors which have been mentioned in this video अब अगर हम बात करते हैं Hill Hold का feature मतलब किसी हिली रोट को पर जा रहे हो और वहाँ पर गारी आटोमेटली वहाँ पर रुख जाये वापस रिवर्स जाने के बदले में तो ये feature सिर्फ और से फविलेबल है Ola के S1 Pro के अंदर अब अगर हम बात करते हैं color options की तो यहाँ पर सिंपल एनरजी के तरफ से आपको 4 color options मिल जाते हैं इस्पेशली उसमें से एक तो Bangalore सेंट्री की कि तो बैंगलोर स्टार्टप विच इस अनमा रेड वही पर Ola के तरफ से यहाँ पर 2 options है S1 के लिए 5 color options है S1 Pro के लिए 10 color options आपको मिल जाते हैं अब अब बात करते हैं Smartphone application Then yes, both of these Or you can say all these 3 options Offer you with a smartphone application इसके अदर आपको Advanced metrics, Ride details, Drive details यह सब कुछ आपको मिल जाते हैं अब ज़िए बात करते हैं वेहिकल के उपर डिस्पले की और तीनो की तीनो Bikes की यापर स्कूटर की उपर आपको मिलते हैं 7-inch touchscreens Which is actually kind of expected But I really wish एक अदी गारी के अंदर है यह लोग Touchscreen भी ना देते हैं Standard digital meter देते हैं और थोड़ी और Cost cutting करके हमें एक better option देते हैं अगर रम बात करते हैं गारी की वेज की Simple Energy 1 का वेट है 110 kg Ola S1 is 121 kg S1 Pro is 125 kg Simple Energy 1 की प्राइस शुरू होती है 1,9999 रुटीज इसके अलावा registration जो भी extra charges है वो सब obviously additional रहेंगे Companies के इसके उपर कोई clarity as of now नहीं दी है Ola की तरफ से जो S1 है उसकी pricing start होती है 99,9999 रुटीज से S1 Pro की pricing शुरू होती है 1,29,9999 रुटीज से और यहां पर EMI facility के अगर हम बात करते हैं तो Simple Energy की सरफ से कोई details अभी तक निकल के नहीं आएं लेकिन Ola की तरफ से यहां पर clear clarity है कि आप 2,999 रुटीज के पर मन्त EMI के उपर इन गारीज को ले सकते हो लेकिन अभी मैंने उनकी website को चेक किया था कोई clarity अभी तक नहीं है में भी आने वाले महीने में जब bookings full payment के लिए लेनी शुरू हो जाएंगी तब हमें clarity मिल जाएगी कौन है उनके banking partners और किस तरसे आप इन vehicle को EMI में ले सकते हो अब अगर हम बात करते हैं booking amount की तो यहां पर Simple Energy के ले रहे हैं option ले लिजिए यह थे कुछ specs based comparison दोनों वेहिकल के अब आपके पास कौन से important सवाल है नीचे comment कर दीजिए मैं सबके जवाब जो जो भी मैं दे सकता हूं time to time मैं सबके जवाब देते रहोंगा और आने वाले video के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि क्यों क्या है सबसे ज्यादा important point जिसके लिए आपको wait करना है before you book this vehicle so I would just suggest that stay tuned this week we have a lot of powerpack videos coming up on just EV मैं हो अमेत और अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो वीडियो को like कर दीजे चैनल को subscribe कर दीजे और आपने friends के साथ भी share कर दीजिए मैं हो अमेत हो मैं आपको मिलता हूं हमारे अगली वीडियो में तब तक के लिए goodbye